तो हाय फ्रेंड, अब लोन लेना इतना आसान, इतना इजी हो गया है। मैंने ये वीडियो बना रहा था, बनाते बनाते मेरे को लोन मिल गया है। जी हाँ, अगर अब आप लोन की सोचें कि मुझे बहुत बड़ा कोई पेपर वर्क करना होगा, बहुत सारे कागजात इकट्ठे करने होंगे, ऐसा कुछ नहीं करना है। मात्र आप 10 मिनट में ही लोन ले सकते हैं। जी हाँ, क्योंकि पहले ऐसा होता था कि पहले हमें किसी ब्रांच जाना पड़ता था, चार छः बार आना जाना होता था, 10-15 दिन लगते थे, तब जाके हमें लोन प्रोवाइड होता था। लेकिन अब ऐसा नहीं है। मैंने तो ये सोचा कि मेरे को लोन लेना नहीं था, एक्चुअली मेरे को सिर्फ वीडियो बनाना था, और वीडियो बनाते बनाते में भी मुझे लोन मिल गया है। हालांकि अब मैं उसको ए, मिल गया तो मैंने उसको अकाउंट में ट्रांसफ़र कर लिया है और मिल चुका है। उसकी 3 किस्तें हैं तो मैं ईजिली तरीके से भर दूंगा। लेकिन हाँ, ये लोन मैं बात कर रहा हूँ कितना, पाँच हज़ार, दस हज़ार, पच्चीस हज़ार, पचास हज़ार तक अगर आपको लोन लेना है तो आप इजी तरीके से ले सकते हैं। अगर उससे बड़े लोन की बात है तो मैं नेक्स्ट वीडियो बताऊंगा कैसे मिलेगा लोन। चलिए आपको बताते हैं। वीडियो आप कंप्लीट देखिएगा तभी आप इसको पूरा फॉलो करेंगे सही से, तो आप किसी भी वक्त एनी टाइम आप लोन ले पाएंगे और ये सबसे कम इंटरेस्ट रेट पे आपको मिल जाएगा। तो यहाँ नीचे आप डिस्क्रिप्शन में जाइएगा, एक आपको लिंक मिलेगी, उस पर क्लिक करके आपको उस एप्लीकेशन को इंस्टॉल करके और यहाँ पर आपको सारी टर्म एंड कंडीशंस पर क्लिक करके इसको प्रोसीड कर देना है, अलाउ वगैरह कर देना है। यहाँ पर मोबाइल नंबर डाल के ओटीपी को वेरीफाई करके लॉगिन हो जाना है। ये बड़ा मतलब ईजी आसान है, इसको डिटेल्स में बताने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पर आपको अपना पासवर्ड डाल देना है। पासवर्ड डाल देने के बाद यहाँ मतलब एक नया पासवर्ड आपको बना लेना है, जो भी आप बनाना चाहें। उसके बाद इन दोनों टर्म एंड कंडीशंस पर आपको क्लिक कर देना है। एग्री एंड कंटिन्यू वाला जो ऑप्शन है नीचे आपको इस पर क्लिक कर लेना है। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे आपको अलाउ कर देना है। उसके बाद यहाँ पर आप देखेंगे वेलकम लोन के लिए आपको एक ऑप्शन नज़र आता है, जहाँ पर आपको प्रोसीड वाला जो ऑप्शन है इस पर आपको कर देना है क्लिक। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करते हो, यहाँ पर देखोगे आपको एक पचास हज़ार रुपये की लिमिट दिखाई दे रही है, जिसमें आप जस्ट फाइव मिनट में यहाँ पर लोन ले सकते हैं। लेकिन आपको यहाँ पर पहले चेक किया जाएगा आपकी केवाईसी के जरिए कि आपको कितने तक का लोन मिल सकता है। आपको प्रोसीड करना है नीचे। प्रोसीड करने के बाद यहाँ पर आप भाषा चूज़ कर सकते हैं। उसके बाद आपको अपना पैन कार्ड नंबर यहाँ पर डाल देना है। पैन कार्ड नंबर डाल देने के बाद आपका यहाँ पर जो भी पैन कार्ड से मोबाइल नंबर लिंक है उस पर ओटीपी जाएगा, उसको आपको यहाँ पर डाल के वेरीफाई कर लेना है। यहाँ पर आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ यानी कि जन्म तिथि डाल देनी है, प्रोसीड करना है। प्रोसीड करने के बाद आपको यहाँ पर ओटीपी आएगा आपके मोबाइल नंबर पर, तो वो आपको यहाँ पर भर के प्रोसीड वाला जो नीचे बटन है उस पर आपको क्लिक करना है। जैसे यहाँ पर क्लिक करते हो आपको अब अपना आधार कार्ड नंबर भी आपको वेरीफाई करना है, उसकी भी केवाईसी करना है। तो यहाँ पर आधार कार्ड नंबर डाल के उस पर ओटीपी जाएगी, जो भी आधार कार्ड से मोबाइल नंबर लिंक है, और वो ओटीपी यहाँ पर डाल देनी है। नीचे अपना एक कोई मोबाइल नंबर डाल दीजिएगा। मोबाइल नंबर डालने के बाद आप नीचे देखेंगे आपको इस तरीके से एक ऑप्शन नज़र आएगा जहां पर लिखा हुआ है कि आपकी जो केवाईसी है वो सक्सेसफुली डन हो चुकी है। तो हम गो टू वेलकम लोन का जो ऑप्शन है इस पर हमें क्लिक कर देना है। जैसे इस पर क्लिक करेंगे आपको यहाँ पर लाया जाएगा, यहाँ से आप बैक कर लीजिएगा। उसके बाद यहाँ पर आपको थोड़ी देर में एक ऑप्शन नज़र आएगा, प्लीज़ चेक लोन टर्म, यानी कि आपको जो अमाउंट पास हुआ है वो हुआ है एक हज़ार से छः हज़ार रुपये तक का आप तुरंत ही लोन अभी ले सकते हैं। ओके वाले बटन पर आपको क्लिक करना है। अगर आपको इससे ज़्यादा का लोन चाहिए है तो आपको अभी हाल ही में प्रोवाइड नहीं होगा, आपको पहले इस लोन को लेना होगा। इसके बाद इसकी ईएमआई भरेंगे तो आपको अगली बार बहुत ही जल्दी पचास हज़ार तक का लोन मिल जाएगा। अगर आपके अच्छा अकाउंट है, उसमें पैसा आता जाता रहता है, तो फिर आपको पचास हज़ार का अभी मिल जाएगा। मेरा ये बंद पड़ा हुआ, मतलब बहुत पुराना अकाउंट है, इसमें ज़्यादा ट्रांजेक्शन नहीं होता है। यहाँ पर आपकी कुछ इन्फॉर्मेशन मांगी जाएगी, क्योंकि अब आप, आपका जो पैसा है वो आपको मिलेगा। तो यहाँ पर आपकी इन्फॉर्मेशन में जैसे आप किराए के घर में रहते हैं कि आपकी शादी हो चुकी है कि नहीं, बस ये नॉर्मल इन्फॉर्मेशन, इसलिए मैं इसको डिटेल्स में नहीं बता रहा क्योंकि वीडियो बहुत लंबा हो जाता है। नॉर्मल इन्फॉर्मेशन है। यहाँ पर देखिए आपकी सील ठुक चुकी है, आपको दिख रहा है, यानी कि आपकी मोहर लग चुकी है और आपका जो लोन है वो अप्रूव्ड हो चुका है। यहाँ पर देख सकते हैं, ये लिखा दिख रहा है आपको छः हज़ार रुपये का आपको जो लोन है वो यहाँ पर मिल चुका है। तो अभी ये एप्लीकेशन में ही रहेगा क्योंकि अब इसको वेरीफाई किया जाएगा और उसके बाद फिर आप इसको कहीं भी यूज कर सकते हैं, अपने बैंक अकाउंट में भी डाल सकते हैं जहां पर आप चाहें। यहां पर देखिए अपलोड माई बैंक स्टेटमेंट एक नीचे ऑप्शन है, इस पर आपको क्लिक करके आपको अपने बैंक की स्टेटमेंट यहाँ पर अपलोड करनी होगी। देखिए यहाँ पर मैंने अपलोड कर दिया है, आई कन्फर्म पर क्लिक करके, और यहाँ पर मैं इसको अपलोड कर दूंगा। आपको ये सक्सेसफुली अपलोड कर देनी है। Go to click here to finish पर जो ऑप्शन आपको नज़र आ रहा है इस पर आपको क्लिक करना है। आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपकी जो एप्लीकेशन है वो सक्सेसफुली सबमिटेड हो चुकी है। अब आपको थोड़ा सा समय लगेगा, उसके बाद आपका जो अमाउंट है उसको आप ईजिली तरीके से अपने अकाउंट में विड्रॉल कर सकते हैं। अब लोन की आपको अगर किस्त भरनी है तो उसको देखिए कैसे भरनी है। यहाँ पर आपको वॉलेट मनी का जो ऑप्शन है इस पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको एक पासवर्ड बनाना पड़ेगा, उसको आप बना लीजिएगा। उसके बाद यहाँ पर आपको ऐड मनी वाले ऑप्शन पर क्लिक करके यहाँ से आप अपने जो है किस्त के रुपए जितने भी आपको ऐड करने हैं वो आप यहाँ से ऐड कर लीजिएगा। और आपको नेक्स्ट वाले बटन पर क्लिक करना है तो आप गूगल पे पर पहुँच जाएंगे। वहाँ गूगल पे, फ़ोन पे, एटीएम कार्ड, नेट बैंकिंग, किसी के भी जरिए आप अपना जो है अपना ऐड पैसा उसमें कर सकते हैं और उसी से अपनी जो किस्त है उसको भी यहाँ से फिलअप कर सकते हैं, अपनी जो किस्त है वो यहाँ से चुका सकते हैं। तो इस तरीके से आपका ये पूरी चीज़ें आप यहाँ से ईजिली तरीके से कर सकते हैं। तो अब इस प्रक्रिया के बाद एक चीज़ ध्यान रखिएगा, मैंने जो research किया है ये पूरे तरीके से किया है ताकि किसी के साथ कोई फ्रॉड ना हो। आरबीआई रजिस्टर्ड है, मैंने ये भी देख लिया था तभी इस वीडियो को शूट किया हुआ है। हाँ, कई बार ये लोन अप्रूव नहीं होता है तो आप मुझे ये मत कीजिएगा कि ऐसा कुछ नहीं होता। कई लोगों का नहीं हो पाता किसी वजह से, कोई डॉक्यूमेंट्स में कमी या जैसे कोई प्रॉब्लम अगर है तो उनका नहीं हो पाता है अधिकतर लोगों का, लेकिन ज़्यादातर मैंने देखा है उनका अप्रूव्ड हो जाता है, उन्हें लोन मिल भी जाता है। तो फ्रेंड, आपको इस चैनल पर बड़े ही ट्रस्टेबल वीडियो मिलेंगे, बहुत ही ईमानदारी से बनाए हुए वीडियो आपको मिलेंगे। कोई आपके साथ ऐसा नहीं कि कोई घुमा फिरा दिया जाए। तो आप ऐसे ही वीडियो पाते रहने के लिए चैनल को के नीचे सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए, बगल में घंटी दबाएंगे तभी आपको हमारे सारे वीडियोस ज़रूर मिलते रहेंगे। वीडियो अगर अच्छा लगे तो एक लाइक ज़रूर कर देना।